दोस्तों आज का मैं ये वीडियो उन कंसल्टेंट्स के लिए बना रहा हूँ जो वास्तु शास्तर के नाम पर लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं वो अनपड़ गमार और नौसीखीय कंसल्टेंट्स एक चक्कर लेके घूम रहे हैं दोस्तों और वो उस चकर को चाहे रेक्टेंगल प्लोट है, चाहे स्क्वेर प्लोट है, कोई भी और शेप का प्लोट है दोस्तों वो उन plots में वो उन घरोब के नक्षों पे उसको चिपका देते हैं और गलत directions निकाल के वास्तू कर देते हैं और दोस्तों इतना ही नहीं वो बाद में बहस पे भी उतरते हैं वो बाद में वीडियो बनाते हैं कमेंट्स करते हैं और तो और दोस्तो कहीं ना कहीं बहस करने के लिए मिल भी जाते हैं किसी भी वेद में, किसी भी वास्तु शास्तर की जो बुक्स लिखी गई है, अथर वेद का पार्ट है दोस्तों वास्तु शास्तर और बहुत सारे वास्तु के गरंत है दोस्तों, वास्तु रतनावली है, मया मतम है, मांसार है, विश कर्मा परकाश है दोस्तों, तो वास्तु किसी भी बुक में, किसी भी वेद में, किसी भी गरंत में, दोस्तों, किसी भी बुक में दोस्तों, चकर का कोई भी विवरेंट नहीं दिया हुआ, दोस्तों, वास्तु शास्तर में कभी भी जोन्स नहीं काटे जाते हैं, ये जोन्स काट रहे हैं, वास्तु शास्तर में दोस् उसमें grid बनता है और वो उसको zone बोलते हैं दोस्तों कि यह zone हो गया यह zone हो गया जो कि किसी भी वेद में किसी भी गरंथ में कहीं पे भी ऐसा वास्तू नहीं है दोस्तों और जब भी आप rectangle plot पे या मकान पे किसी भी diagram पे उस चकर को रखते दोस्तों वो सारी दिशाएं इकटी करके दिखा देता है आपको rectangle plot है वो चकर आपने बीच में रखा उसने सारे directions वहीं पे गुमा दी उसके आगे कोई direction नहीं है दोस्तों उसके पीछे कोई direction नहीं है उनका वास्तू यहां कतम इसलिए मैंने कहा अनपढ़ वास्तू कंसर्टेंट जो अपनी इतनी बुद्धी का इस्तमाल भी नहीं करते के थोड़ा सा logic लगा लें और उस आगे और पीछे जो उन्होंने plot या मकान का हिस्सा छोड़ दिया है उसका भी वास्तू वो कर लें अब फिर वो consultant दोस्तों बहस पर उतरते हैं सबसे बड़ी बेवकूफी और मूर्कता उनकी यह है तो आज उन के साथ काम किया है और बहुत अच्छा experience गें किया है उन consultant से इसी लिए आप लोगों के आगे एक छोटा सा example में लेकर आया हूँ एक वास्तू का गरंथ में उठा के लाया हूं दोस्तों यह वास्तू शास्त्र के आपकी बुक है विश्कर्मा प्रकाश यह रहा यह एक गरंथ है दोस्तों विश्कर्मा प्रकाश आपका वास्तू शास्त्र का और इसमें यह पेज निमबर मैंने निकाल के रख रखा है आपको दिखाने के लिए 125 दोस्तों यह रहा 125 पेज निमबर है दोस्तों वास्तू शास्त्र में विश्कर्मा प्रकाश यह बुक का नाम है इस बुक में आप बड़े अराम से देख सकते हैं यह डाइग्राम में आपको साइड में शेर भी करूंगा दोस्तों बड़े अराम से आप देख सकते हैं कि जैसे-जैसे plot खिषताज गया, जैसे जैसे plot square से rectangle हुआ सारी direction stretch हो गई हैं दोस्तों, सारे grids जो वास्तुम शास्तर में बने वो सारे stretch हो गई है और इसमें कहीं भी कोई चक्कर का विवर्ण नहीं है दोस्तों, पूरी book में और भी बहुत सारे गरंत हैं मैं नहीं लाया हूँ, ठाके एक ही लाया हूँ example के लिए, बट दोस्तों कहीं भी कोई चक्कर का विर्वर्ण नहीं है ये चक्कर वाले consultant से बचो दोस्तों और मैं अनुरोध करता हूँ उन चक्कर वाले consultant से के बजाय भहस करने के गरंत पड़ो, बजाय भहस करने के वेद पड़ो, उस चकर के चकर में लोगों को ना फसाओ मैं request करूँगा उन consultant से जो ये वास्तू का चकर यूज कर रहे हैं के वेदों के साथ छिडखानी ना करें जो वेदों में दिया है उसी को यूज करें थोड़ा सा अपना दिमाग लगा ले के directions कैसे निकाली जाती है अगर नहीं आती है तो कहीं से अच्छे सी किसी consultant से आप सीख ले जो भी एक अच्छा कोई consultant हो बहुत सारे consultants हैं इंडिया में इंडिया के बाग और मैं request करूँगा चलते चलते उन consultant से के बहस ना करें धन्यवाद दोस्तों वीडियो पसंद आया हो पसंद नहीं आयोगा consultants को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें